हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का jobskey एक नए वीडियो में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको RRB NTPC का फाइनल रिजल्ट के बारे में बताने वाला हूँ। पूरा डिटेल में समझाऊंगा आपको, लास्ट तक वीडियो को देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपको पूरा समझ में आ जाएगा। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है यदि आपके दिमाग में अभी भी डाउट्स चल रहे हैं कि रिजल्ट कैसे आएगा और कितना घटेगा, तो मैं इसमें आपको बताने वाला किस level में किस category में सबसे ज़्यादा नंबर डाउन होने वाला है और कितने नंबर तक डाउन हो जाएगा। मैं इस पर एक वीडियो बना दिया हूँ, मैं उसको ऊपर आई बटन में लगा दूँगा, वहाँ से आप लोग जा कर के देख लीजिएगा। बट इसमें हम level और category बात करेंगे कि इसमें सबसे कम जाएगा। तो देखिए, इसमें प्रूफ के साथ आपको समझाएंगे और आपको फाइनली समझ में आ जाएगा वीडियो के लास्ट में। तो उससे पहले हम चलिए कुछ आपको डाटा दिखा देते हैं, उसके बाद आपको लास्ट में समझाएंगे कि level और category कौन सा आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो गाइस, इसमें आपको दिख रहा होगा इधर राइट साइड में आपको कोने पे कि यहाँ पे आपका एक्चुअल मल्टीपल यानी कितने गुने बच्चे लिए गए हैं, पूरा डिटेल में इसमें बताया गया। हर जोन का आपका है अहमदाबाद, अजमेर, इलाहाबाद, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, छत्तीसगढ़, इस तरह से, सॉरी चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी, सभी का यहाँ पे दिया गया है जोन वाइज किसका कहाँ से कितना गुना लिया गया, आप लोग देख लीजिएगा। इस पर हम बात नहीं करेंगे, इस हिसाब से देख लीजिए। यहाँ पे जहाँ से आपका कम बच्चे लिए गए हैं वहाँ पे ऑटोमेटिक आपका 10 नंबर से 11 नंबर तक डाउन होने वाला है। तो इस वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, आपका 100% श्योर हो जाएगा और कौन सा level का कट ऑफ बहुत ही कम जाने वाला है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो गाइस, यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ कि बाद में आपको दिक्कत ना आए। तो दोस्तों, आप लोग इसमें देख सकते हैं इधर category दिया हुआ है और यहाँ पे आपका level दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे जो level है इसमें आप लोग देख लीजिए, यहाँ से आपका छः जो है इसमें दो में दिया है, यानी दो category में, एक पहले के वाला है और दूसरे वाले category में आपका छः level है। ओके, और तीसरे से आपका छठवें तक आपका यानी यहाँ से यहाँ तक पाँचवा level है। ओके, इस तरह से आपका तीसरा level नौवें में है और दसवां ग्यारहवां का आपका दूसरा level है, इस तरह। ओके, तो आपका इसी तरह से आपका तेरह तक दूसरा level है। तो ये level दिया गया, इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि आपका level में कौन सा कौन सा आपका category आ जाएगा। तो इस हिसाब से आप लोगों को दिया गया है और आपका इसी तरह से रिजल्ट पे पर इफेक्ट पड़ेगा, उसको चलिए समझते हैं। तो गाइस, ये आपका पिछला रिजल्ट है, मैं उसी को लेकर के यहाँ पे समझाने वाला हूँ आपको। जैसे कि ये पिछला आपको दिखाया हूँ डाटा वही है, सेम मुंबई का ही है। इसमें level आपको फाइव यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा होगा ऊपर। ओके, और यहाँ पे आपका category दिख रहा होगा, यहाँ पे भी category, यहाँ पे भी category, इस तरह से category वाइज आपका रिजल्ट बना हुआ है। तो मैं category वाइज आपको बताता हूँ किसमें सबसे कम होने वाला है। तो धैर्य से बने रहिए और लास्ट तक देखिए इस वीडियो को, हंड्रेड परसेंट श्योर रहिएगा। और पसंद आए वीडियो तो ज़रूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए, और कमेंट करिएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपके हिसाब से क्या कट ऑफ रहने वाला है, क्या मैंने इसमें सही बताया गलत बताया, कुछ भी डाउट हो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा और हमें भी कुछ ज़रूर इन्फॉर्मेशन दीजिएगा अपने तरफ से। चलिए अब देखते हैं आगे।
यहाँ पे देखिए अनरिजर्व का जो है, मैं अनरिजर्व का ही लेके आपको समझाऊंगा यहाँ पे टोटल। ओके, बाकी जिस category में आप लोग हैं खुद समझ लीजिएगा आपका कितना जाएगा कम। ओके, तो पहला देखिए इसमें आपका जो यहाँ पे इक्यासी गया है अनरिजर्व का, सेकेंड वाले का सड़सठ गया है। ओके, और यहाँ पे आपका एक अड़सठ गया है, एक पचहत्तर गया है। तो इसमें देखिए category जो है, जो आपका इक्यासी है वो category आपकी थ्री है, और आपका जो सड़सठ गया है category फोर है, और आपका अड़सठ जो है category फाइव है, और आपका पचहत्तर जो है category सिक्स है। तो देखिए इसमें जो भी बच्चा आपका इक्यासी यानी category थ्री में जो भी बच्चा है वो इक्यासी के ऊपर लाया होगा वही सेलेक्ट हुआ होगा। बाकी इसमें ये था कि आपका सभी बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे, जो आपका सबसे हाई कट ऑफ जा रही है उसके नीचे जो कट ऑफ बनी है उसमें सभी लोग सेलेक्ट हो जाएंगे जो हाई वाले हैं। जैसे कि आपका जो इक्यासी वाला होगा वो आपका category नंबर चार में भी सेलेक्ट हुआ होगा, पाँच में भी और छः में भी, इक्यासी नंबर वाला। ओके, और इसी तरह से आपका पचहत्तर नंबर जो लाया है वो आपका छः में तो सेलेक्ट हुआ ही होगा, बट आपका category नंबर थ्री में सेलेक्ट नहीं हुआ होगा, लेकिन वो आपका सिक्स में सेलेक्ट हुआ होगा, आपका फाइव में हुआ होगा, आपका फोर में हुआ होगा। ओके, तो, तो इस तरह से आप लोग देख लीजिए कि आपका कितना डाउन जाने वाला है, क्योंकि और जो आपका इसमें सेलेक्ट हुआ होगा वो तीन ही में सेलेक्ट हुआ होगा और इसमें सेलेक्ट नहीं हुआ होगा। ओके, इस तरह से आपका जो बच्चा इसमें यानी जो अड़सठ नंबर लाया होगा वो इसमें भी सेलेक्ट नहीं हुआ होगा, इसमें भी सेलेक्ट नहीं हुआ होगा, बट इसमें सेलेक्ट हुआ होगा और इसमें सेलेक्ट हुआ होगा। इसी तरह से आपका देख लीजिए जो सड़सठ नंबर लाया होगा इसमें सेलेक्ट हुआ होगा, बट वो किसी में भी सेलेक्ट नहीं हुआ होगा, बाकी जिसमें किसी में भी। ओके, समझ में आएगा आपको। तो देखिए आपका सबसे कम कट ऑफ जाने वाला है यहाँ पे level फोर का मेरे हिसाब से, क्योंकि इसमें वही बच्चा रहने वाला है जो सड़सठ के आसपास लाया है। ओके, यानी जो इक्यासी नंबर लाया होगा उसको इसमें से निकाल दिया जाएगा। ओके, और जो अड़सठ नंबर लाया होगा उसको भी इसमें से निकाल दिया जाएगा, और जो पचहत्तर नंबर लाया होगा वो उसको भी इसमें से निकाल दिया जाएगा, यानी तीन बच्चों का इसमें गैप हो जाएगा। ओके, आप, आप देख लीजिए तीन बच्चों का गैप ये हो जाएगा। तो इस तरह से आपका कट ऑफ सबसे कम यहाँ पे level फोर का जाएगा, उसके बाद आपका category फाइव का जाएगा, उसके बाद आपका ये आपका सिक्स का होगा, इस तरह से आपका, आपका level फाइव का होगा। तो मेरा सबसे कम यहाँ पे आपका level फोर देख लीजिए और सबसे ज़्यादा level फाइव में। तो यही समझाने का तरीका था। बाकी आप लोग अपने जोन से देख सकते हैं। बाकी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको किस पे वीडियो चाहिए अगली, और कोई भी अपडेट आती है तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैं आपको सबसे पहले अपडेट दे दूँगा यदि इससे रिलेटिव। और मैं हमेशा जेन्युइन आपको तरीका बताता हूँ और आपके लिए बेस्ट न्यूज़ बेस्ट अपडेट ही लाया करता हूँ। तो चलिए मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट डिटेल के साथ। तो के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.